शुद्धुपला स्पान मसाला पेश करते हैं आज की बड़ी खबरे नमस्कार मैं काजल चौधरी और आप देख रहे हैं दे संडे हेड्लाइन्स उत्तर प्रदेश के मुख्य मंत्री योगी आदितिनाथ ने लखनाओ और राजी के अन इलाकों में हुई हिंसा को गलत बताया है उन्होंने कहा कि राज में सरकारी संपति को जिसने नुकसान पहुचाया उसकी संपति जपत की जाएगी और इसकी संपति को बेच कर इस नुकसान की भरपाई की जाएगी उन्होंने कहा कि ऐसे लोगों की पहचान की जा रही है योगी आदितनात ने विपक्षी पार्टियों पर राज मेहिंसा फैलाने का आरोब भी लगाया है उन्होंने कहा कि इन पाटियों ने राजनीती की रोटी सेकने के चक्कर में महाबंदी के नाम पर पुरे देश को आग जनी में जोकने का काम किया है हम लोग citizen amendment act के नाम पर दुस्परचार बंद करें लोगों को वास्तिविक जानकारी होनी चाहिए लेकिन राजनीती की रोटी सेखने वाली कॉंग्रेस सपा और बामपंथी संगठनों ने जिस प्रकार से आज महाबंदी के नाम पर पुरी देश को आगजनी की चपेट में जोकने का प्रियास किया है यह अस्विकार है रुत्तर प्रदेश में इस प्रकार की तत्वों के साथ हम सकती से निप्टेंगे मैंने इसके बारे में अभी एक बड़ी बैठक बुलाई है और मैं इस चीज़ को स्विम समिक्सा कर रहा हूँ मैं स्विम देख रहा हूँ और जो भी जिम्यदार होगा उसकी जवाबदेई भी तै करेंगे इस हिंसा में लिप्त प्रतेक तत्व की प्रॉपर्टी को जब्त करेंगे और उस जब्त से सारजनिक संपत्य को हुए नुकसान या कहीं पर पबलिक प्रॉपर्टी को जो डैमेज किया गया है इसकी भरपाई भी हम उन सभी उपद्रवियों से करेंगे क्योंकि वे सब चिन्नी चेरे हैं वे सब वीडियोग्राफी में आ चुके हैं सीसी टीबी की फोटेज में आ चुके हैं इन सब की प्रॉपर्टी को जब्त करके इन से हम इसका बदला लेंगे और सक्ति से निपटने के लिए इसकी बारे मैंने कहा है बतादे की नागरिक शंसोधन कानून के खिलाफ बिरोध प्रदर्शन के दौरान लखनव में कई जगा आग जनी और तोर फोर हुई है पुलिस की गारी समेत कई गारियों में आग लगा दी गई है भीड को काबू करने के लिए पुलिस ने लाठी चार्ज भी किया है लखनव के हजरत गंज में नागरिक्ता शंसोधन अधिनियम के खिलाफ बिरोध प्रदर्शन काफी हिंसक हो गया है प्रदर्शन कारियों ने पत्राव किया इसके बाद पुलिस ने लाठी चार्ज का सहारा लिया इससे पहले आज नागरिक्ता शंसोधन कानून के खिलाफ उत्तर प्रदेश के संबल में प्रदर्शन हिंसक हो गया है यहां प्रदर्शन कारियों ने रोडवेज की एक बस को आग के हवाले कर दिया फाइर ब्रिगेड की टीम ने मौके पर पहुँच कर आग बुझाई पुरे उत्तर प्रदेश में धारा 144 लागू कर दी गई थी पुलिस ने अलग-अलग जिलो से सैंकडो प्रदर्शन कारियों को हिरासत में ले लिया है बाकी की अपडेट्स के लिए देखते रहे दे संडे हेडलाइन्स अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करे शेर करे और हमारे चैनल दे संडे हेडलाइन्स को सबस्क्राइब करे सबस्क्राइब करें हमारा यूट् we off चैनल दे संडे हेडलाइन्स बिल बटन दबाई और नोडिफिकेशन बाई